हे एवरीवन, आज हमारे किचन में बन रहा है मटर पुलाव। मटर वाले ये चावल जल्दी से तैयार हो जाते हैं और बहुत ही मज़ेदार भी बनते हैं। तो इसकी रेसिपी को हम जल्दी से शुरू करते हैं। आधा किलो ताज़ा मटर है मेरे पास। तीन गिलास चावल हैं, आपने इनको तीस मिनट के लिए भिगो लेना है। ये डेढ़ किलो के करीब चावल बनेंगे। इसके अलावा आपने प्याज ले लेने हैं पाँच दरमियानी साइज़ की, अदरक कुटी हुई लेनी है आपने एक खाने का चम्मच, नमक इसमें जाएगा तीन चाय के चम्मच, लाल मिर्च इसमें एक चाय का चम्मच या अपने टेस्ट के मुताबिक डालिए। इसके अलावा धनिया पाउडर इसमें जाएगा तीन चाय के चम्मच, सफ़ेद ज़ीरा दो चाय के चम्मच और पिसा हुआ गरम मसाला इसमें जाएगा आधा चाय का चम्मच। इसके अलावा आपने काली मिर्च के दाने ले लेने हैं बारह से पंद्रह और सब्ज़ मिर्ची तीन से चार आप ले लीजिए। तेल या घी आपने लेना है आधा कप और पानी आप अपने चावलों के हिसाब से ले लीजिए। तीन गिलास है तो हमने चार गिलास लिया है। एक पतीले में तेल गर्म होने के लिए रखिए और साथ ही आप इसमें कटी हुई प्याज शामिल कर दीजिए। इसको अच्छी तरह से भून के गहरा गोल्डन ब्राउन कलर दे दीजिए। जैसे ही इसमें गोल्डन ब्राउन कलर आए थोड़ा सा पानी का छींटा दीजिए और ढक्कन बंद कर दीजिए। इसके बाद आपने इसमें शामिल कर देने हैं मटर और अगर आपके पास मटर ताज़ा हैं तो आप इसको बस थोड़ा सा हिला के बाकी के मसाले शामिल कर दें और फ्रोज़न मटर हैं तो आप इसको थोड़ा सा दम दे के इसको गला लीजिए। ये देखिए यहाँ पे सारे मसाले जितने भी पहले से मैंने इकट्ठे किए हुए थे वो सारे इसमें शामिल कर देने हैं और एक दफ़ा, दो दफ़ा इसको तेज़ आंच पे अच्छी तरह से हिला लीजिए। अब आपने इसमें अपने मुताबिक, अपने चावलों के मुताबिक इसमें पानी शामिल कर देना है और इसको उबाल लेना है। जैसे ही पानी में उबाल आ जाए, आपने चावलों का पानी निकाल के चावल इसमें शामिल कर देने हैं और एक दफ़ा इनको चावलों को एक दफ़ा मिक्स कर लेना है चम्मच से और इसके बाद आपने इसको तेज़ आंच पे पकाना है कि इसका पानी खुश्क हो जाए। पानी खुश्क हो जाए तो आपने इसको सात से दस मिनट तक दम दे देना है। ये देखिए, दम देने के बाद चावल हमारे बिल्कुल तैयार हो गए हैं। बहुत ही आसान और मज़ेदार सा मटर पुलाव, मटर के चावल तैयार हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। आप इसमें मसाला जात अपनी मर्ज़ी के भी शामिल कर सकते हैं। आप इसको सलाद, रायते और किसी भी सालन के साथ सर्व कीजिए। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो फीडबैक ज़रूर दीजिए कमेंट बॉक्स में। और इसके साथ अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए बेल आइकन के साथ। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। तो बहुत जल्द मिलते हैं नई रेसिपीज़ के साथ, नई वीडियोस के साथ। Thank you.